हेलो दोस्तों वेल्कम एव्रिवोन एंड थैनोस फोर्सेस हल्क एपिसोड 2 और आप लोगों ने अभी तक देखा ही था एपिसोड 1 में क्या हुआ था पिप ट्रॉल ने हल्क को किड्नाप करके अर्थ से लेके गया था डायरेक्ट नेगेटिव जोन में जहां पे बलस्टर म क्योंकि वो अर्थ में वापस नहीं जा सकता अगर वो अर्थ में वापस गया तो अविंजस उसे पूरा का पूरा चील डालेंगे तो इसके लिए वो उसे अभी हीरो बनना था और हल्क को रिस्क्यू करना था तो चलिए शुरू करते एपिसोड 2 लेकिन उससे पहले मैं आ उदर वीडियो चला जा रहा है मैं जल्दी से जल्दी यह खतम करता हूं तो उस ट्विटर में जाए और फॉल्यो कीजिए और हम लोग एक साथ हमेशा लाइव रह सकेंगे ट्विटर में क्योंकि मैं बहुत सारा ट्वीट करता रहूंगा हरे गंटे तो एनिवे आप और उसे यूज करने का खमता उसे चाहिए और उसे यूज कैसे कर सकते हैं वो उन लोग को पता चलना चाहिए और वो ही काम जारी है और उधर हम लोग देखते हैं हल्क के मतलब ब्रूस बैनर के कॉंस्सनेस के अंदर जो की एक अलग टाइप का दुनिया है एक ब्लू कलर क नीला रंग का या फिर वाइलेट कलर का एक जो दुनिया है उसके अंदर अभी थैनोस आ चुका है और थैनोस का कॉंससनेस उसके अंदर आके उन लोग को बोल रहा है कि एना हिलस को तुम क्यों चाहिए तो तभी ब्रूस बैनर को ये शक हो जाता है या फिर वो ये कंफर् लेकिन ये सब पूस्ताच के वजए से थैनोस जब ये सब पूस्ताच कर रहा था तब हल्क बहुत गुस्सा हो गया और हल्क बोल रहा था कि वो इसका जवाब नहीं देगा और तभी थैनोस गुस्सा हो कि जब हल्क उसके उपर वार करने जाता है थैनोस उसके उपर चल मत जाती है और एनाहिलिस के जो डॉक्टर्स उसके सेरिब्रल नियूरल नेटफोर्क्स को स्टडी कर रहे थे उन लोगों के बीच में ये पता चल जाता है कि हल्क के ब्रेन में अभी कुछ कुछ ना कुछ तो चल रहा है तो इसलिए वही ग्राफ में सेरिब्रल नियूरल नेटफोर्क्स के ग्राफ में अभी संतुलन बिगर गया है और कुछ ना कुछ तो उसके कॉंससनेस में इधर उधर चल रहा है और हम लोग देते हैं थैनोस एक की बाद एक हल्क को पीटती ही रहा है और हल्क भी एकदम चुप नहीं बैट पा रहा है क्योंकि उससे उसके अंदर भी रेज है और गुसा है और वो थैनोस को मारना चाहता है लेकिन थैनोस ब्रूस बैनर से चीच चीच के बोलता है कि तुम इस हल्क को समझा दो के मैं अभी तुमारे कॉंससनेस के इसे तो एनिवे वो थैनोस को टच करने के बाद एनाहिलस के कम्प्यूटर सर्वर नेटवर्क में मौझूद हो जाता है टेलिपोर्ट करते हुए और तभी उससे पता चलता है कि एनाहिलस के कॉंससनेस वाले नेटवर्क के अंदर है थैनोस और ब्रूस बैनर यह सब कहा है यह तो पीप दे ट्रॉल को अभी तक पता नहीं चला है और उधर जब ब्रूस बैनर बोल रहा था था थैनोस को कि तुम रुख जाओ इस हल्क यह मौन्स्टर क्रेचर के ऊपर इतना मतलब क्या बोल सकते हो इतना टॉर्चर मत करो तब भी थैनोस रुक नहीं रहा थ और हल्क के ऊपर टॉर्चर करता ही जा रहा था और इसी वज़य से पूरा रीडिंग उसी सेरिब्रल नियूरल नेटवर्क कर रीडिंग यह डॉक्टर के सामने आ रहा था जो कि एनाहिलस के लिए काम कर रहे थे तो तब ही वो लोग एनाहिलस को यह इन्फॉर्मेशन दे आइडिया कि इसके ब्रेन में कुछ ना कुछ तो हल चल मच रहा है और तभी हम लोग देखते हैं उसके ब्रेन में ब्रूस बैनर के पास एक ही आइडिया आता है कि उसे पता है हल्क के पास इतना दिमाग नहीं है कि वो पूरा का पूरा यह टेक्नोलोजी को या फिर यह खीच के यह खेल बदल डालेगा लेकिन ब्रूस बैनर के पास यह दिमाग है और यह बुद्धी है कि वो पूरा का पूरा एक्चुली वो अपनी कॉंसेसनेस के अंदर है तो यह पूरा गेम कौन शक्तिशाली ज्यादा रहेगा यह सब कुछ वो डिसाइड कर सकता है तो इ एक बहुत बढ़ी बढ़ी आम्का मारता है फिर उसके वपर चरके उससे बहुत सारा पंचेस घूसा मारते है तो उसको नीचे धकेल के ते रहता है और बुस बर्नर हलक को आदिश देता है कि हा मारू उसे नीचे फेकते रहो और तब ही हम लोग देखते है पिप दरोल जो की हलक का location ढूण रहा था तब उसे मिल गया blaster और blaster बहुत सारे technology को लेके किसी तरफ जा रहा था पिप दे ट्रॉल को तभी पता चल गया कि शायद यही है वो location जहां पे blaster बहुत सारे technology वाले चीज़े को लेके move कर रहा है और तभी एनाहिलस उदर आ जाता है और एनाहिलस को जब पता चलता है कि हलक के brain के अंदर यह जो हल चल मच रहा है वो किसी घुसपैटी का कारण है मतलब कोई और कोई और इनसान तो नहीं या फिर कोई और living form उसके हलक के consciousness के अंदर आ गया है तो यह जो भी घुसपैटी है इसको निकालना पड़ेगा ऐसा इसके लिए एनाहिलस को हलक के मतलब Bruce Banner के consciousness वाले network के अंदर जाना पड़ेगा और एनाहिलस उसके अंदर जाने का decision ले लेता है और उधर Hulk और Thanos के बीच में जो भी fight चल रहा था उसका दाद देते हुए Thanos बोलता है हाँ मुझे पता था Bruce Banner के तुम बहुती talented इंसान हो इसलिए तुम ये पूरा दिमागी खेल को अपने तरफ बदल लिए लेकिन तुमें वो शायद एक दुनिया के मतलब अर्थ के किसे इंसान के लिए बहुती बढ़िया काम होगा लेकिन एक titans के लिए नहीं क्योंकि मैं हूँ Thanos मैं हूँ एक titan और तुम मेरे against ये सब कुछ भी फाइदा नहीं उठा सकते ऐसा बोलते हुए वो Hulk और Bruce Banner को दोनों को ये एक ही घूसे से मार गिराता है और Thanos बोलता है अगर तुम मेरे सामने माफी चाहते हो तो मैं ज्यादा से ज्यादा तुमें एक merciful मौत दूँगा मतलब तुमें कुछ भी कश्ट नहीं होगा और हम देखते है एना हिलस अभी रेडी हो चुका है उसका मास्क को लेके और उसे पता चल चुका है कि Thanos है वो घुसपैटी जो की हलक के ब्रेन के अंदर है और अना हिलस को पता है कि Thanos बहुत ही शक्तिशाली है लेकिन अभी वो लोग नेगेटिव जोन के अना हिलस के सामराज्य के नेटवर्क से कनेक्टेड है और तैनोस का कॉंससनेस इधर कुछ भी शक्ति दिखाने ही पाएगा इसी लिए तभी एना हिलस ब्रूस बैनर के कॉंससनेस में आ जाता है और आके तैनोस को आदिश देता है निकल जाओ इदर से और तैनोस बहुत ही गुसा हो जाता है और वो बोलता है एना हिलस जैसे ऐ लेकिन ब्रूस बैनर और हल्क थोड़ा चौक जाता है कि यह तो एक्षिल में नहीं हो रहा था और एनविश बोलता है मैं तुम लोगों को इधर मेरे लिए काम करवाने के लिए लाया हूं और तब ब्रूस बैनर और हल्क को यह पता चलता है कि वह लोग बहुत इव लंबी और बड़े मुश्किल में है उधर तैनोस को पता चल जाता है कि पिप ट्रॉल एक्चुली तैनोस को फॉलो करते हुए नेगटिव जोन में पहुच चुका है जहां पर हल्क है और एनविश भी है और तैनोस को तब यह चीज का एडवांटेज मिलता है कि उसे अभी एनव अभी शकती है जो मुझे यूज़ाँ पता नहीं कि थैनोस का निवर tulee नेटवरक सह से कनेक्टेट है क्योंकि थैनोस जब अटाक कर रहा था उसके वज़ए से अनविश को यह नहीं दिखा कि थैनोस को सरवर वारा नेटवरक 54श के स Sharp webpage i Taleoh यह इसे वीजर ए ص inner अभी डेट उसके अंदर से जो भी शक्ती है जो मुझे यूज़ करना है वही मैं यूज़ करूँगा क्योंकि बहुत टाइम जा रहा है इतना टाइम हम लोग वेस नहीं कर सकते ये बोलते वे एनाहिलस हल के उसी प्रक्रिया के लिए वेट करता रहता है क्योंकि हल के दिमाग के अंदर जो भी पावर है वो सब कुछ अनाहिलस को अभी यूज़ करना है और मैट टाइटन टैनुस को सप्राइज करना है तो यही है अनाहिलस का प्लान और वो पूरे एनुवर्स का शक्तिशाली आदमी बनना चाहता है या फिर आप लोग बोल सकते है वो आदमी तो नहीं है शक शेर भी कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और हां मैं तो एक चीज़ बोलना भूली गया हूँ टैंक्स पॉर ओल दर सपोर्ट हम लोग 6,000 सब्सक्राइबर्स कंप्लीट कर चुके हैं और बहुत ही जल्दी मैं देख पा रहा हूं कि डिसमबत तक शायद हम लोग 10,000 सब बना पाया तो देखते हैं मैं अच्छी तरह वीडियो बना पाता हूँ या नहीं और आप लोग 10 सब्सक्राइबर बनाने में मुझे हल्प करते हैं या नहीं लेकिन ट्विटर अकाउन में फॉलू करना मत भूलिएगा क्योंकि मैं जब भी कॉमिक पढ़ूंगा ट्विट कर सकते हैं और लाइक भी कर सकते हैं तो अभी के लिए गुडबाई दोस्तों है वे ग्रेट नाइट